Good morning students, आज हम अपना next topic start करते हैं, semi-conservative nature of replication. Last topic में हमने replication का पूरा process किया था, जिसमें different enzymes involved थे, कि कैसे हमारा double-stranded DNA से हमारे दो DNA synthesize होते हैं, वो सारा process हमने किसमें किया था, replication में किया था. अब हमने पढ़ना है, semi-conservative का मतलब क्या है? semi means आधा, conservative means बचाना, कि आधा DNA जो होता है, हमारा replication में वो पुराना ही रहता है, और आधा क्या है? नया बनता है, आधे से क्या मतलब है? जिसे हमें पता है, हमारे DNA में क्या है? double strands है, दो strands है, तो semi-conservative nature क्या कहता है? कि एक strand तो हमारा क्या है? पुराना ही रहता है, और एक strand क्या है? नया बनता है, जैसे एक strand देखो, मैंने blue color में ही दिखा रखा है, और दूसरा strand क्या है? red color, red colors means newly synthesized, तो ये nature, जिसमें एक strand तो क्या रहता है? earlier वाला और दूसरा strand क्या होता है? नया synthesize होता है, उस nature को हम क्या बोलते हैं? semi-conservative nature, तो अब इसके लिए बहुत सारे experiments किये गए different scientists से, जो semi-conservative की ये जो nature हम कह रहे हैं, कि एक strand तो क्या है? पुराना रहता है, और दूसरा strand क्या है? नया बनता है, उसके लिए अलग-अलग experiment किये गए, तो दो major experiment जो हमारे semi-conservative nature को prove करते हैं, उनमें से सबसा पहला experiment जो दिया था, वो milson and stall ने दिया था in 1957 and 58, 1953 में हमारा double helic model explain किया गया था, Watson and Crick, उसके कुछ सालों बाद ही उसका semi-conservative nature को explain किया गया by milson and stall, उन्होंने क्या किया? उन्होंने E. coli एक bacteria ले लिया, bacteria के अंदर DNA होगा हाना, तो उस bacteria को उन्होंने क्या किया? उन्होंने अपनी lab में एक medium बना लिया, मतलब जिसके उपर bacteria grow हो सके, क्योंकि medium क्या है? source of nutrients, कोई भी organism जब तक उसको nourishment नहीं मिलेगी, grow नहीं हो सकता, तो E. coli को grow कराने के लिए, artificial तरीके से grow कराने के लिए, milson and stall ने क्या किया? अपनी lab में एक medium त्यार किया गया, जिसमें सारे sources थे, source of protein था, source of carbohydrate था, जो essential होते हैं किसी भी organism को grow कराने के लिए, तो उन्होंने E. coli को grow कराने के लिए, medium त्यार किया, उस medium में उन्होंने क्या किया? कि जो nitrogen source, जिससे हमारे क्या है? nitrogen basis बनेंगे, वो nitrogen source, simple ना लेकर, क्या करा? radioactive nitrogen उसमें डाल दिया, अब normal जो nitrogen होता है, that is N14, लेकिन उन्होंने क्या किया? normal N14 ना लेकर, कैसे nitrogen ली? N15, radioactive nitrogen यूज कर ली, तो अब जब ये E. coli divide करेगा, तो उसके अंदर क्या आए जाएगा? N15, क्योंकि वो वहाँ से ही यूज करकर, अपनी चीजों को, biomolecules को बनाएगा अपनी body में, तो जो medium में हमने दी हैं चीजें, उन्हीं को use करके, E. coli क्या करेगा? ग्रो करेगा, तो काफी दिनों तक जब वो ग्रो करता रहा, तो उसने क्या देखा, कि सारा का सारा जो DNA, N15 वाले radioactive DNA मिल गया, फिर वो क्या करता है? दो-तिन दिन के बाद, अब ये जो N15 वाले DNA बने हैं, उनको वो कहां ट्रांसफर कर देता है? एक normal medium में, मतलब कुछ generations तक क्या है? उसने क्या किया? E. coli को N15 वाले medium पर ग्रो कराया, फिर उसने क्या ट्रांसफर क्या कर दिया? उसी E. coli को ट्रांसफर कर दिया, कहां पर? नॉर्मल मेडियम पर, जहां पर nitrogen का source radioactive ना होकर क्या है? नॉर्मल है, तो ये किया उसने. अब हमें पता है, E. coli एक bacteria है, जो क्या है? after 20 minutes divide करता है, मतलब 20 minutes के बाद आप उसकी नई generation को देख सकते हैं. तो उसने क्या किया? पहली generation complete होने पर DNA निकाला, मतलब जो bacteria grow करे, वहां से DNA निकाला, फिर उसने अगली 20 minutes के बाद दुबारा से organism divide कर जाएगा, फिर दुबारा से DNA निकाला, उसने इस तरीके से कई generation तक किया, मतलब 20 minutes के बाद, फिर अगली 20 minutes के बाद, फिर अगली 20 minutes के बाद, तो उसने अप्रॉक्सिमेट एक घंटे 20 minutes में उसने क्या ले लिया, तीन generations को obtain कर लिया, बाद समझाई हम क्या कहना चाहरे हैं, कि milson install ने दो तरीके से E. coli को ग्रो कराया, पहली बार उसने N15 को लेकर ग्रो कराया, दूसरी बार उसने N14 को लेकर ग्रो कराया, और N14 को ग्रो कराने के बाद, उसने क्या किया, कि जितना भी DNA था, regular intervals पर वो निकालता रहा, DNA को निकालने का जो process है, वो हम आगे हमारे चप्टर आएंगे, बायो टेकनोलोजी वहाँ पर पढ़ेंगे, कि कैसे हम एक सेल में से DNA निकालते हैं, तो उसने क्या किया, E. coli से हर regular interval, regular interval हम क्यों कह रहे हैं, क्योंकि generation जब तक complete नहीं होएगी, तब तक हम replication के process को नहीं बता सकते, एक सेल से दो सेल बनने में, bacterial सेल को कितना time लग रहा है, 20 minutes, तो हर 20 minutes के बाद उसने क्या किया, सेल को निकाला, और वहाँ से क्या निकाल लिया, DNA निकाल लिया, तो ये चीज उसने कहीं generation तक करी, और एक gradient बना रखा था, मतलब एक tube में, cesium chloride, सीजियम एलिमेंट और chloride का compound भर रखा था उसने, और gradient बना रखा था, gradient का मतलब क्या होता है, कि नीचे की तरफ भारी, और जैसे जैसे हम उपर चले जाएंगे, cesium chloride की concentration क्या होती चले जाएगी कम, मतलब एक difference क्रियेट कर रखा था, नीचे की तरफ जादा है, मतलब heavy चीज नीचे settle हो जाएगी, और lighter चीज क्या रहेगी, उपर रहेगी, तो उसने एक gradient, मतलब difference क्रियेट कर रखा था, cesium chloride का, जहाँ पर cesium chloride की नीचे की तरफ density जादा है, और उपर की तरफ क्या है, कम है, तो ये एक tube में उसने ऐसे कर रखा था, तो जब भी वो DNA निकालता था, उस cesium chloride gradient में क्या है, उस DNA को एंटर कर डाल देता था, और centrifuge करता था, ठीक है, तो उसने क्या देखा, कि cesium chloride जो density gradient था, depending upon cesium chloride density, जो DNA हमने निकाला है, वो कहीं न कहीं जाकर settle हो रहा था, रुक रहा था, क्यों रुक रहा था, जहां पर उसके density सेम हो गई, मतलब जितना बार cesium chloride का है, उतना ही उसका है DNA का, तो वो वहाँ पर जाकर रुक जाता था, फर्दर मूव नहीं करता था, तो उसने क्या देखा, कि जब मैंने पहली generation में निकाल ला था, तो band कहां पर आ रहा था, थोड़ा नीचे की तरफ आ रहा था, 20 मिलट के बाद उसने centrifugation करी, तो क्या देखा कि band थोड़ा सा उपर आ रहा है, ठीक है, फिर 3rd generation में उसने क्या देखा, कि band और उपर आ रहे हैं, इसका मतलब क्या था, अब N जब 15 है, N 15 और N 14 में से कौन है भी होगा, N 15, तो N 15 जब पूरा था, इट इस हैवियर, तो वो नीचे सैटल हो रहा था, जब उसमें एक generation कम्प्लीट करने के बाद, रैप्लिकेशन हुई, तो उन्होंने क्या देखा, कि N 15 से थोड़ा सा उपर चला गया, मतलब यहाँ पर DNA क्या हो गया है, लाइटर हो गया है, हलका हो गया, इसका मतलब टोटली वो N 15 से नहीं बना हुआ, किससे बना हुआ है, N 14 से बना हुआ है, फिर उसने अगली generation में देखा, तो दो band आए, एक band जैसा हमारा N 14 और 15 वाला था, और दूसरा कैसा आया, उससे भी हलका और उपर आया, जो टोटली किससे बना हुआ था, N 14, N 14 से, तो उन्होंने क्या conclusion निकाला, कि हर 20 मिनट के बाद, जब एक generation complete हो रहे थी, density was light, lesser incisium gradient, कि density lighter की तरफ हमें दिखता हुआ, move होता हुआ, चलता जा रहा है, तो ये क्या शो करता है, this show that N 15 double-stranded DNA, जो N 15 double-stranded DNA था, now change, replication होने से, उसके अंदर क्या आगया है, N 14 बला, N 14 कहां से आया, जब उसने दूसरी बार, E coli को medium पर ग्रो कराया, और उसने simple nitrogen दी, radioactive nitrogen नहीं दी, तो N 14 यूज करकर replication होगी, provided in the medium, this show that the hybrid और intermediate DNA was obtained, एक strand N 14 बला है, और दूसरा strand क्या है, N 15 बला है, तो इससे क्या पता चला, कि एक strand तो हमारा as such रहता है, देखो, अगर as such ना रहता बच्चे, तो हमें ये intermediate वाली चीज नहीं मिलती, मतलब ये band हमें और उपर की तरफ जाता, ये band और उपर की तरफ जाता, ये बीच में आ रहा है, ये क्या show कर रहा है, कि density ना totally N14-14 वाली है, ना totally N15-15 वाली है, ये देखो, यहाँ पर density N15 ये नीचे की तरफ है, ये totally N14 वाला है, ये और उपर की तरफ है, लेकिन जो पहली generation है, वहाँ पर हमें intermediate, इन दोनों के बीच वाला structure मिल रहा है, density मिल रही है, तो इससे क्या proof हो रहा है, कि एक strand तो N14 वाला बन रहा है, और एक strand कौन सा है, पिछला ही N15 वाला है, तो ये ही हम क्या proof करना चाह रहे थे, semi conservative कि हमारा एक DNA strand तो पुराना रहता है, और एक strand क्या है, नया बनता है, तो ये milson install ने अपने cesium gradient की help से proof किया, कि जब उसने अलग-अलग generation पर DNA को isolate किया, और देखा, तो अलग-अलग density पर आपका DNA आकर रुक जाता है, ये क्या show करता है, कि पहले जो DNA की density थी, उससे वो क्या हो गई है, अलग हो गई है, कम हो गई है, क्यों क्योंकि पहले N15 वाले थे सारा DNA, अब आधा DNA, ये हम कहें, एक strand N15 से बना हुआ है, दूसरा strand क्या है, N14 से, इसलिए ही intermediate stage आई, तो इससे हम क्या conclude कर सकते हैं, कि हमारे DNA replication का जो process है, वो क्या है, semi conservative in nature, एक और चीज़ यहाँ पर समझने की ज़रूरत है, अब हमने third generation में देखा, totally N14 वाले भी आ गए, हना, क्योंकि यहाँ से जब ये strand अलग होएंगे, दो red N14 वाले, उनसे N14 ही यूज़ आएगा, क्योंकि हम second time कौन सा medium दे रहे हैं, N14 अब हम इन, ये जो चार cells मिले हैं, इनको हम further replication के लिए जाएं देखा, तो देखो यहाँ पर एक black वाले भी जाएंगे, black से क्या बनेगा, red बनेगा, तो कितनी भी generations हम study कर लें, दो strand यह हम कहें, दो cells ऐसे रहेंगे, जिन में क्या रहेगा, intermediate DNA होएगा, ये बहुत important है, कहीं बर question आता है, कि is intermediate DNA always available, yes, हमें हमेशा ही मिलता रहेगा, क्योंकि वो जो earlier strands थे, वो खतम नहीं होंगे, वो as such अगली generation में, pass on होते रहेंगे, तो ये जो black वाला strand है, as such next, pass on होता रहेगा, तो हमें हमेशा, दो DNA ऐसे जरूर मिलेंगे, जो क्या रहेंगे, intermediate, intermediate, तो दो strand, या हमका, सॉरी, दो DNA strands हमें ऐसे मिलेंगे, जो क्या होंगे हमेशा, intermediate, जिसमें एक strand N14 वाला होगा, और दूसरा strand क्या होगा, N15 वाला होगा, ठीक है, तो ये था हमारा, मिलसन एन्स्टॉल का experiment, जिसने उन्हें इकोलाई के उपर किया था, फर्दर एक और साइन्टिस्ट आये, टेलर, जिनोंने हमारे, विक्या, फेबिया, एक प्लांट के उपर, उसके root tip से, cells ले लिये, root tip क्यों ली, क्योंकि root tip क्या है, highly meristematic region होता है, हमने 11 में पढ़ा था, fast dividing part होता है, प्लांट का, तो उन्होंने root tip के cells को ले लिया, और अपनी लाब में ग्रो कराया, ग्रो कराते हुए, उन्होंने जैसे, milson install ने क्या किया था, radioactive nitrogen ली थी, यहाँ पर उन्होंने radioactive nitrogen ना लेकर, thाइमिन ले लिया, H3, अब जितना भी आपका जो DNA था, वो सारा कैसा हो जाएगा, H3 वाला radioactive का इन जनरेशन तक, उसने उसको ग्रो कराया, फिर उन्होंने क्या किया, यह जो root cells आये थे, जिनके अंदर radioactive चला गया, ताइमिन चला गया, उन्होंने normal medium के उपर transfer कर दिया, जहाँ पर H1 था, तो और क्या डाल दिया, colchicin, colchicin क्या है, chemical है, जो हमारे chromosome number को क्या करता है, double कर देता है, chromosome number को double कर देता है, यह हम जब genetic modifications करते हैं, तो plant में usually हम DNA के chromosome के number को बढ़ाने के लिए, इस chemical को use किया जाता है, ठीक है, तो chromosome का number बढ़ जाएगा, तो क्या देखेंगे हम, जैसे और, यह DNA था हमारा, तो हमने क्या देखा, कि जब आपका normal radioactive वाला, आपका H3 था, थाइमिन था, तो आपको बहुत सारे spots दिखाई दे रहे थे, बहुत सारे spots मतलब सारे के सारे क्रोमोजोम्स में क्या है, radioactive, बहुत सारे spots दिखाई दे रहे थे, जब उसको क्या है, ultraviolet radiation में देखा गया, उन्होंने isolate नहीं किया DNA को, जैसे हमने पढ़ा था भी, मिलसन एंस्टॉल ने DNA को isolate करकर, फिर cesium gradient पर देखा था, उन्होंने ऐसा नहीं किया, उन्होंने क्या किया, उन cells को ultraviolet radiation में रख दिया, तो जहाँ पर आपका radioactive थाइमिन था, वहाँ पर क्या है, पूरे chromosome में present था, फिर हमने जब फर्दर उसको colchicin के साथ, normal medium में grow कराया, तो क्या देखा, normal medium में grow कराया, और colchicin तो means, replication स्टार्ट हो गई, chromosome number क्या होने लग जाएंगे, अब double होने लग जाएंगे, double करने के लिए, जो nitrogen sources हैं, या आपका timing है, वो कहां से आएगा, normal medium से आएगा, normal medium में क्या है, radio activity नहीं है, तो radio activity दीरे दीरे क्या होती, चली जाएगी कम, तो उन्होंने क्या देखा, पहली generation में आपको spots क्या है, कम होने शुरू हो गए हैं, यहाँ पर spots जादा दिखाई दे रहे थे, जादा spots means, radio activity वहाँ पर जादा है, पहली generation में उन्होंने क्या देखा, कि spots थोड़े कम हो गए, इसका मतलब कैसा strand बनने लग गया है, जिसमें radio activity नहीं है, फिर further generation में देखी, उन्होंने radio activity एक सेल में तो आई ही नहीं, और दूसरे सेल में क्या हो रही थी, कम हो रही थी, तो इससे क्या प्रूव हुआ, कि पहला जैसे DNA था, वो पूरा का पूरा आगे नहीं जा रहा है, कुछ नया भी synthesize हो रहा है, मतलब कुछ फॉर्म हमारी पुरानी आ रही है, तभी थोड़े spots दिखाई दे रहे हैं, completely नहीं खतम हो रहे हैं, देखो completely नहीं खतम हो रहे हैं, चैह हम पहली generation की बात देखें, या दूसरी generation की, spots आपको हमीशा दिखाई देंगे, तो यह क्या है कि पिछला DNA जरूर आगे चल रहा है, चल रहा है, इसका मतलब क्या है, semi conservative nature है, कि कुछ पार्ट हमारा पिछला DNA का आता है, और कुछ पार्ट हमारा नया synthesize हो रहा है, तो अगर यहाँ पर बच्चे एक भी spot ना आता, शुरू में ही, पहले में ही यह ऐसे आ जाता, तो हम क्या कह सकते कि सारा का सारा DNA ही नया बना होगा, ठीक है, या हम अगली generation में कहें कि spot एक भी नहीं आया, तो सारा का सारा DNA नया बना है, लेकिन ऐसा नहीं दिखाई दे रहा हमें, हमें क्या पहली generation में थोड़े जादा spots दिखाई दे रहे हैं, अगली generation में हम क्या देख रहे हैं कि एक cell में spots खतम हो गए हैं, तो इससे क्या प्रूबवा कि पिछला जो DNA है, वो क्या है, पूरा पासान नहीं हो रहा है, या हम कहें, अगली generation में पूरा DNA नया भी नहीं बन रहा है, कुछ फॉर्म वो पिछली चल रही है, और कुछ फॉर्म क्या है, वो नहीं चल रही है, तो एक strand हमारा नया synthesize हो जाता है, और एक strand पुराना ही रहता है, इसी nature को हम क्या बोलते हैं, semi conservative nature of replication, यह बहुत important topic है, और milson install का जो experiment है, most important है, इसको five number में आता है question, explain the semi conservative nature of replication, तो इसको बहुत ध्यान से समझना है, thank you.